Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं pick a card reading करने जा रही हूँ। ये एक स्पेशल वीडियो है। आज मैं मेडिटेशन में थी तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि THIRD PARTY की एनर्जी में कुछ शिफ्ट हो रहा है, तो सोचा कि आज ये वीडियो बनाते हैं, गाइडेड वीडियो बनाते हैं, देखते हैं कि क्या शिफ्ट हुआ है। ओके, सो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शंस हैं, दो पाइल्स हैं, तो डिटेल वीडियो रहेगी ये। आप यहाँ पर जो पाइल सिलेक्शन है ये अपने PARTNER के नाम के फर्स्ट अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग करेंगे। आपके PARTNER का जो फुल नेम है उसका जो पहला अक्षर है उसके अकॉर्डिंग आप इन पाइल्स को देखेंगे। Okay, this will be pile number one and this will be pile number two. तो पाइल नंबर टू को अभी हम थोड़ा साइड रखते हैं। ओके, गाइडेड वीडियो है, बड़े ध्यान से समझिएगा कि क्या एनर्जी शिफ्ट हुआ है। So let's see, I am presence का कार्ड है। ओके, स्ट्रेस का कार्ड है, गोइंग विद द फ्लो का कार्ड है, king of swords, seven of swords, two of wands, six of wands. Okay, hope का कार्ड है, ट्रांसफॉर्मेशन। मैंने कहा ना एनर्जी शिफ्ट है THIRD PARTY की एनर्जी में, can be filled very easily. Direction guardian का कार्ड है, she wolf का कार्ड है, princess of spring, the high priestess, the empress, renewal, fated meeting, adsum. Okay, ये कार्ड्स यहाँ रखते हैं, थोड़ा आपको क्लैरिटी रहे। सो, जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि जो ये एनर्जी शिफ्ट्स होते हैं, ये एनर्जी शिफ्ट एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए आते हैं और इन एनर्जी शिफ्ट के अंदर जो जो मेजर चेंजेस हो सकते हैं वो होकर रहते हैं और जो लोग इस एनर्जी के साथ मैच होते जाते हैं उनकी एनर्जी में चेंजेस होते हैं बेसिकली। ओके, जो लोग स्टबर्न अपनी पुरानी एनर्जी में टैप इन करने की कोशिश करते हैं उनकी एनर्जी में थोड़े टाइम के लिए चेंज होता है, वो मेजर चेंज हम उसको नहीं बोल सकते। यहाँ पर जो चेंज है ये एक मेजर चेंज आ रहा है। आ, ये जो THIRD PARTY है इस THIRD PARTY को ऐसा लग रहा है कि ये अपने आप को खोती जा रही है। मीन्स ये पर्सन जो भी है, इसे ये रियलाइज हो रहा है कि आपके PARTNER के पीछे पड़कर इस पार्टी ने कहीं ना कहीं अपने आप को खो दिया है। अपनी सेल्फ वर्थ की रियलाइजेशन हो रही है अब इस THIRD PARTY को। ये THIRD PARTY अपने आप को खोजने की कोशिश कर रही है, ठीक है। यहाँ पर सेल्फिश मोटिव्स नजर आ रहे हैं क्योंकि इतना सब कुछ करने के बाद अब ये रियलाइज करना कि मैं कहाँ पर हूँ, उसका रीज़न ये है, एक तो एनर्जी का चेंज इस THIRD PARTY को फील हो रहा है। मेरी मेडिटेशन में जो चीज़ मुझे समझ आ रही थी वो ये था कि ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। ट्रांसफॉर्मेशन किस सेंस में हो रही है? इस THIRD PARTY को ये लगता है कि आपके PARTNER बदल रहे हैं, इस THIRD PARTY के लिए बदल रहे हैं और उनके बदलते व्यवहार को लेकर ये THIRD PARTY भी चेंज हो रही है। ये THIRD PARTY अपनी तरफ से अब वैसे एफर्ट्स लगाने की कोशिश नहीं कर रही है जैसे पहले लगाए थे, क्योंकि यहाँ पर कुछ जो चेंजेस हैं, कुछ जो बदलाव आ रहे हैं, वो इस तरह के बदलाव आए हैं कि आपके PARTNER ने इस THIRD PARTY की एक्सपेक्टेशन को मीट नहीं किया है। एक्चुअली आपको ऐसा लग रहा होगा कि इस THIRD PARTY के लिए तो आपके PARTNER ने बहुत कुछ किया है, तो फिर आप ऐसे कैसे कह रहे हो कि इस THIRD PARTY की एक्सपेक्टेशन मीट नहीं हुई है। उसका ये रीज़न है क्योंकि इस THIRD PARTY की जो एक्सपेक्टेशन का लेवल था वो इतना हाई था कि आपके PARTNER उसको मीट नहीं कर पाए। ये ज़रूरी नहीं है आप किसी को कुछ चीज़ दे रहे हैं, अपनी ज़िंदगी का कुछ भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो दूसरे इंसान के लिए वो इनफ हो। तो यहाँ पर इस THIRD PARTY के अंदर ये बदलाव आ रहे हैं कि अपने बारे में सोचना चाहिए, दूसरे के पीछे पीछे नहीं भागना चाहिए। इस तरह की ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी में ये THIRD PARTY एंटर कर रही है। होप, इस THIRD PARTY को ये होप है कि अगर आपके PARTNER के पीछे पीछे भागने से कुछ बनता होता तो डेफिनेटली इमोशनल सेटिस्फेक्शन इस THIRD PARTY को होनी थी, और ये सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही है तो इस THIRD PARTY ने अपनी डायरेक्शन कहीं ना कहीं चेंज की है, इस टर्म्स में चेंज की है कि let me think about myself first. ठीक है, आपके PARTNER के बारे में नहीं सोचना है, खुद के बारे में सोचने की बात हो रही है यहाँ पर। ओके, यहाँ पर डायरेक्शन गार्डियन का कार्ड है। इस THIRD PARTY ने अपनी डायरेक्शन अपनी तरफ को चेंज की है, मीन्स सेल्फ सेंटर्ड हो गई है ये THIRD PARTY, और आपके PARTNER इस साइकिल से निकलने की कोशिश में थोड़े से डायरेक्शनल चेंजेस में आ रहे हैं। वो इस THIRD PARTY को उतनी इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हैं।
ओके, इस वजह से इस THIRD PARTY को ये एहसास हो रहा है कि कहीं ना कहीं आपके PARTNER के अंदर जो चेंजेस हैं वो गलत चेंजेस आ रहे हैं और इस THIRD PARTY की इम्पोर्टेंस ख़त्म होती जा रही है, ऐसा इस THIRD PARTY को लग रहा है। ये फीलिंग है इस THIRD PARTY की आपके PARTNER की तरफ को। ओके, यहाँ पर she wolf का कार्ड है। आपके PARTNER को तो इस चीज़ की रियलाइजेशन है कि ये एक कार्मिक रिलेशनशिप है और ये THIRD PARTY आपके PARTNER को कहीं ना कहीं अंदर की तरफ को घेरती जा रही है, अंदर की तरफ को खींचती जा रही है। इस वजह से आपके PARTNER कुछ डायरेक्शनल चेंजेस की तरफ को बढ़ रहे हैं, काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहे हैं और अब वो इस चीज़ की तरफ को बढ़ रहे हैं। तो इस THIRD PARTY को ऐसा लगता है कि उनकी बुराई ने, इस THIRD PARTY की बुराई ने उनकी अच्छाई के ऊपर एक पर्दा डाल दिया है। तो ये THIRD PARTY अपने कर्मों से मुक्त होने के बारे में सोच रही है, लेकिन ये आसान नहीं होता, ये सिर्फ एक थॉट प्रोसेस है। इस THIRD PARTY को ऐसा लगता है कि सोलमेट से ज़्यादा या ट्विन फ्लेम से ज़्यादा इस THIRD PARTY ने आपके PARTNER के साथ कर्मों का हिसाब किया है। ये रियलाइजेशन हो रही है इस THIRD PARTY को, लेकिन ये सिर्फ एक रियलाइजेशन है, ये तो अगली रीडिंग में पता लगेगा कि ये THIRD PARTY किस तरह से आगे की तरफ को बढ़ रही है। ओके, ये THIRD PARTY रियलाइज कर रही है कि पास्ट में क्या हुआ, क्या किया और आज प्रेजेंट में क्या हो रहा है इस रिलेशनशिप को लेकर। इस रिलेशनशिप का मतलब आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के रिलेशनशिप को लेकर। तो पास्ट की सारी एनर्जी को एनालाइज कर रही है ये THIRD PARTY और प्रेजेंट की सिचुएशन के ऊपर फोकस कर रही है और अपने ब्राइट फ्यूचर की तरफ को प्लान करती हुई नजर आ रही है। ये THIRD PARTY समझना चाहती है अब कि इस रिलेशनशिप का तत्व क्या है, क्यों ये रिलेशनशिप आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में बना है, क्योंकि यहाँ पर ये THIRD PARTY इमोशनली सेटिस्फाइड नहीं लग रही है, क्योंकि इस पार्टी को इमोशनल सेंसेस जो हैं इस THIRD PARTY के वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो गए हैं। यहाँ पर सिर्फ आपके PARTNER को पाने की एक भूख थी जो कि आज के टाइम पर ऐसा हो गया है कि ज़बरदस्ती की गई है, आपके PARTNER को एक इन्फ्लुएंस में लेकर आया गया है और इस वजह से आपके PARTNER इस रिलेशनशिप में फंस गए हैं, ट्रैप्ड हैं। अब ये THIRD PARTY आपके PARTNER को लेकर कोई भी जजमेंट नहीं बनाना चाहती है, ना अपने बारे में कोई जजमेंट किसी को बनाने देना चाहती है। आपके PARTNER के बिहेवियर से इस THIRD PARTY को बहुत ज़्यादा धक्का भी लगा है और चेंजेस आए हैं उनके, आपके PARTNER के अंदर जो चेंजेस आए हैं उसकी वजह से इस THIRD PARTY के अंदर चेंजेस आ रहे हैं। The empress की एनर्जी है। आप ये जो THIRD PARTY है इसको ऐसा लगता है कि अब एक एक्शन लेने का वक्त है।
अगर आपके PARTNER के साथ ये THIRD PARTY रहती है तो इस तरह नहीं रह पाएगी, ऐसा इस THIRD PARTY को लगता है। या तो इस रिलेशनशिप में चेंजेस होने चाहिए या फिर ये THIRD PARTY आपके PARTNER को छोड़कर जाना चाहती है। उसका रीज़न ये है क्योंकि जिस तरह की एक्सपेक्टेशंस इस THIRD PARTY ने आपके PARTNER से की थी वैसा कुछ टाइम तो हुआ, लेकिन उसके बाद वो इमोशनल सेटिस्फेक्शन, वो फिजिकल सेटिस्फेक्शन, वो मेंटल सेटिस्फेक्शन आपके PARTNER से इस THIRD PARTY को मिलनी बंद हो गई। इस THIRD PARTY को आपके PARTNER के बारे में ये चीज़ फील हो रही है कि आपके PARTNER के पीछे इस THIRD PARTY ने कहीं ना कहीं अपने काम करने के तरीके को गलत किया है, कर्मास को गलत किया है, गलत तरीके से आपके PARTNER को अपने पास रखा है। इस सारी चीज़ों की रियलाइजेशन कहीं ना कहीं इस THIRD PARTY को स्टार्ट हो गई है। और ये इस वजह से है क्योंकि आपके PARTNER के बदलते रवैये को ये THIRD PARTY पहले तो इग्नोर कर रही थी, लेकिन अब के टाइम पर इस चीज़ को सीरियसली ले रही है। यही एक एनर्जी शिफ्ट है। ओके, तो यहाँ पर प्रिंसेस ऑफ स्प्रिंग का कार्ड है। ये THIRD PARTY अब बहुत ही ज़्यादा अपनी ज़िंदगी को लेकर ऑप्टिमिस्टिक होना चाहती है, अपने आप को एंथुसियाज्म से भरना चाहती है, किसी भी गलत कर्म की तरफ को नहीं मूव करना चाहती है, ठीक है। और आपके PARTNER से ये एक्सपेक्ट करती है ये THIRD PARTY कि आपके PARTNER बिना किसी प्रेशर के इस THIRD PARTY के साथ रहें, ठीक है। ये THIRD PARTY अपने ड्रीम्स को पूरा करना चाहती है, बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश एनर्जीज में है इस टाइम पर। अब मुझे एक कहावत याद आ रही है, 200 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, वो सिस्टम है। ये THIRD PARTY आज के टाइम पे अपने ड्रीम्स को फुलफिल करते हुए अपने कर्मास को याद करने की कोशिश कर रही है। ओके, तो कहीं ना कहीं एक एनर्जी का जो शिफ्ट है ये सेल्फ रियलाइजेशन का शिफ्ट है, लेकिन अभी भी इस THIRD PARTY को इस चीज़ की समझ नहीं आ रही है कि यहाँ पर कर्मास इतने ज़्यादा गलत हो चुके हैं कि इस THIRD PARTY ने आपके PARTNER की ज़िंदगी को भी बर्बाद किया है, आपकी ज़िंदगी को भी कहीं ना कहीं बर्बाद किया है, ठीक है। और यहाँ पर फेटेड मीटिंग का कार्ड है। आपके PARTNER के बारे में ये THIRD PARTY ये सोचती है कि आपके PARTNER एक कार्मिक बन के इस THIRD PARTY की ज़िंदगी में आए और उनका आना तय था क्योंकि ईश्वर चाहते थे कि इस THIRD PARTY के अंदर कुछ बदलाव आए। ओके, और ये THIRD PARTY अपने एंसेस्टर्स से, डिवाइन से हेल्प चाहती है ताकि अपने इच्छाओं की पूर्ति कर सके। हेल्प, हेल्प का मतलब ये है, इस THIRD PARTY को ये चाहिए कि ये जो आपके PARTNER हैं ये इस THIRD PARTY के साथ अच्छे से रहें। अगर अच्छे से नहीं रह सकते तो उनकी ज़िंदगी से चले जाएं। अब इतना सब कुछ अपने कर्मों के अकॉर्डिंग कर दिया है, चीज़ें इतनी जल्दी तो सेट नहीं होंगी। ये एनर्जी शिफ्ट है। अब इस एनर्जी शिफ्ट के ऊपर ये THIRD PARTY किस तरह से काम करेगी ये देखने वाली बात होगी। अभी के टाइम पर तो ये THIRD PARTY बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड है, आपके PARTNER की वजह से स्ट्रेस्ड है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब इच्छाएं पूरी नहीं होती हैं तो इंसान को ऐसा लगने लगता है कि दम घुट रहा है, चाहे खुद गलत रास्ते पर हों, लेकिन यहाँ पर आपके PARTNER के बिहेवियर की वजह से इस THIRD PARTY को बहुत स्ट्रेस हो रहा है। लेकिन ये जो THIRD PARTY है ये आपके PARTNER के साथ फ्लो के साथ चल रही है। जिस तरह से अब आपके PARTNER इस THIRD PARTY के साथ रिएक्ट करने वाले हैं, उसी तरह से ये THIRD PARTY आपके PARTNER के साथ रिएक्ट करने वाली है। ये एनर्जी शिफ्ट है। ओके, यहाँ पर किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। अब ये जो THIRD PARTY है ये अपनी लाइफ के डिसीजंस, इस रिश्ते के डिसीजन अपने हाथ में लेकर अपने लिए लेगी। इसमें आपके PARTNER की अच्छाई और आपके PARTNER के भले का कुछ होगा ऐसा नहीं है, सिर्फ अपने लिए। और इस डिसीजन में आपके PARTNER बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं कर पाएंगे, बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड है। ये जो THIRD PARTY है अपने आप को सेटिस्फाइड फील करने के लिए आपके PARTNER को धोखा देने वाली है। और इस THIRD PARTY को ऐसा भी लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपके PARTNER इस THIRD PARTY को धोखा दे रहे हैं। ये फीलिंग ऑफ इनसिक्योरिटी का चेंज है। इस THIRD PARTY को आपके PARTNER से फीलिंग ऑफ इनसिक्योरिटी हो रही है। यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। THIRD PARTY अपने लिए, अपने ब्राइट फ्यूचर के लिए बहुत दूर की चीज़ों के बारे में सोच रही है। ये THIRD PARTY ऐसा नहीं चाहती है कि आपके PARTNER इस THIRD PARTY को धोखा देकर चले जाएं और ये THIRD PARTY अपने हाथ पे हाथ धरकर बैठ जाए। ऐसा ये THIRD PARTY नहीं चाहती है। फेलियर की एनर्जीज इस THIRD PARTY को बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। The other card over here is six of wands का कार्ड है। ये THIRD PARTY अपना स्टेटस बनाना चाहती है, अपना सोशल स्टेटस हाई करना चाहती है। आपके PARTNER से धोखा खाने वाला टैग इस THIRD PARTY को बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। अपनी रेपुटेशन का बहुत ज़्यादा ख्याल आ रहा है अब इस THIRD PARTY को। अब दुनिया की बहुत टेंशन हो रही है कि दुनिया क्या सोचेगी अगर आपके PARTNER ने इस THIRD PARTY को धोखा दे दिया तो। इस THIRD PARTY ने आपके PARTNER को हासिल करने के लिए बहुत सारे गलत काम किए हैं।
और अब ये THIRD PARTY कहीं ना कहीं इस चीज़ के बारे में सोच रही है कि कैसे मैं दुनिया को फेस करूँ, दुनिया मेरे बारे में गलत ना सोचे, मेरी रेपुटेशन ख़राब ना हो। इन सारी चीज़ों की एनालिसिस ये THIRD PARTY अब करने लगी है। ये एनर्जी चेंज है। ओके, सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है उन्हें मेरी रीडिंग पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा रीडिंग कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा। अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है अपने रिलेशनशिप को लेकर किसी को क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप मेरे रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और आप अपने किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। सो, देखते हैं जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है उनके लिए क्या रीडिंग निकल कर आती है। Let's see that. Guided video रही है, बहुत सारी चीज़ें डिटेल में, एनर्जी शिफ्ट बहुत डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया है आपको। होप आपको क्लैरिटी हुई हो। तो this is pile number two. So जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, लेट्स सी योर कार्ड्स। तो पहला कार्ड है मेडिटेशन का कार्ड है, ओके, कंट्रोल का कार्ड है, रिसेप्टिविटी का कार्ड है, the fool, three of swords, king of wands, seven of wands, light, universe, air guardian, sorry, Shoilim master, eight of spring, six of spring, ten of spring, four of autumn, five of forces, the treasure. So जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है उनके लिए जो बेस कार्ड है दैट इज मेडिटेशन का कार्ड है। आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में आपकी मेडिटेशन, आपकी मैनिफेस्टेशन ने बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर दी है। ओके, इस THIRD PARTY को ऐसा लग रहा है कि आपके PARTNER उन्हें चीट कर रहे हैं, जबकि आपके PARTNER इस THIRD PARTY को ऐसा बिल्कुल भी शो नहीं होने दे रहे हैं कि वो अब इस THIRD PARTY के साथ नहीं है। ओके, आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में बहुत सारे ट्रस्ट इश्यूज खड़े हो गए हैं। ये THIRD PARTY आपके PARTNER के ऊपर ट्रस्ट नहीं करती है।
इस THIRD PARTY को ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपके PARTNER ने उनसे अपनी डायरेक्शन चेंज कर ली है। इस THIRD PARTY को फीलिंग ऑफ इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा हो रही है और ये सिर्फ फीलिंग नहीं है, ये इनसिक्योरिटी इस THIRD PARTY की ज़िंदगी में चल रही है। ओके, और इस THIRD PARTY को अपने हार्ट में बहुत पेन महसूस हो रही है, हार्ट एक की एनर्जी है, दिल टूट रहा है इस THIRD PARTY का। आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में बहुत सारे इमोशनल चेंजेस हो रहे हैं, जिसमें इस THIRD PARTY को ऐसा रियलाइज हो रहा है कि आपके PARTNER उनको छोड़कर जाना चाहते हैं और उनको एक गट फीलिंग, ये जो THIRD PARTY है इसको एक गट फीलिंग आ रही है कि कहीं ना कहीं आपके PARTNER ने अपनी ज़िंदगी से उन्हें निकाल दिया है। ओके, द फूल का कार्ड है, ये THIRD PARTY पूरे संभव प्रयास करेगी कि आपके PARTNER इस THIRD PARTY को छोड़कर ना जा पाए, क्योंकि ये THIRD PARTY फील करती है कि अगर इस रिश्ते को एक अपॉर्चुनिटी मिल जाए तो आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में सब रिश्ते ठीक हो जाएंगे, ऐसा ये THIRD PARTY सोचती है। Okay, the other card over here is eight of spring का कार्ड है। ये जो THIRD PARTY है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, क्योंकि बहुत कुछ हो रहा है आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में, दोनों के सोचने के तरीके बदल गए हैं। ठीक है, ये THIRD PARTY बहुत सारे मल्टीटास्क कर रही है, जिसकी वजह से आपके PARTNER इस रिलेशनशिप से बाहर ना जाएं, इसके संभव प्रयास ये THIRD PARTY करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि ये जो अचानक से चेंज हुई है आपके PARTNER की एनर्जी, वो एनर्जी इस THIRD PARTY से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रही है। इस THIRD PARTY को ऐसा लगता है कि अगर ये THIRD PARTY इस रिश्ते पर मेहनत करेगी, किसी भी तरह की मेहनत हो सकती है, सही तरीका गलत तरीका जिस मर्जी तरीके की मेहनत हो सकती है, तो ये रिश्ता ठीक हो जाएगा। देखिए यहाँ पर रेड कार्ड्स हैं, ये रेड कार्ड्स ये इंडिकेट कर रहे हैं ये THIRD PARTY एक्शन में है। ठीक है, और इस THIRD PARTY को ऐसा लगता है कि आपके PARTNER को अपने पास रखने के लिए हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क करने की ज़रूरत है। ठीक है, और तभी ये रिश्ता एक अच्छा रिश्ता बन पाएगा। पहले ये रिश्ता अच्छा ही था, लेकिन आपके PARTNER के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन होने लगी, तो अब इस THIRD PARTY को भी इस ट्रांसफॉर्मेशन की रियलाइजेशन हो रही है। इस THIRD PARTY के लिए ये जो रिश्ता है ये बर्डन बन गया है। ठीक है, ये THIRD PARTY हेल्प सीक करना चाहती है। ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रेशर में है, बहुत सारा अपने ऊपर बर्डन महसूस कर रही है कि इस रिश्ते को ठीक किया कैसे जा सकता है। इस THIRD PARTY को ऐसा लगता है कि इस रिश्ते को मैनेज करने की ज़रूरत है। ठीक है, और आपके PARTNER को चेज करने की कोशिश कर रही है ये THIRD PARTY, ठीक है। और अभी आपके PARTNER अपने लेवल पर तो इस THIRD PARTY की एनर्जी से बाहर निकल रहे हैं क्योंकि उनकी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, लेकिन इस THIRD PARTY की एनर्जी के अकॉर्डिंग आपके PARTNER अभी इस सिचुएशन से निकल पाएंगे ऐसा नहीं है, क्योंकि ये THIRD PARTY आपके PARTNER को बाहर जाने नहीं देना चाहती है, खींचना चाहती है वापस। तो आपके PARTNER के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है। इस THIRD PARTY को ऐसा लग रहा है कि इस रिश्ते के रूप में जो भी इस THIRD PARTY के पास धरोहर है वो कहीं ना कहीं लुट गई है, वो कहीं ना कहीं ख़राब हो गई है, वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो गई है। तो ये THIRD PARTY बहुत ज़्यादा पेन में है इस वक्त। इस THIRD PARTY को ऐसा लग रहा है कि आपके PARTNER और इस THIRD PARTY के बीच में जो भी रिश्ता है वो एक ठंडे बस्ते में आ रहा है, मतलब ये रिश्ता कोल्ड वाइब्स देगा, मतलब इस रिश्ते में कोई भी ब्राइटनेस नहीं आने वाली है। ऐसा इस THIRD PARTY को लग रहा है कि ये समर जहाँ पे ये रिश्ता ब्लूम कर रहा था वो कहीं ना कहीं विंटर की एनर्जीज में जाता जा रहा है। ये फीलिंग है THIRD PARTY की इस रिश्ते के प्रति जो आपके PARTNER और उस THIRD PARTY के बीच में है। अगला कार्ड है रिसेप्टिविटी का। इस THIRD PARTY को बहुत कुछ आपके PARTNER के बिहेवियर से समझ आ रहा है, बहुत कुछ रिसीव कर रही है ये THIRD PARTY, जबकि आपके PARTNER बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसके बारे में इस THIRD PARTY को भनक भी नहीं लगने दे रहे हैं, लेकिन इस THIRD PARTY को फिर भी चीज़ों के बारे में कुछ ना कुछ समझ आ रहा है। Okay, the other card over here is control का कार्ड है। ये THIRD PARTY इस रिश्ते के ऊपर अपना कंट्रोल बनाना चाहती है, आपके PARTNER को इस तरह से लूजन अप नहीं करना चाहती है, इस रिश्ते को ख़त्म करने की कोशिश जो आपके PARTNER करने की ट्राई कर रहे हैं वो ये THIRD PARTY नहीं चाहती है। इस रिश्ते पर पूरा कंट्रोल बनाने की कोशिश कर रही है ये THIRD PARTY। ओके, सो यहाँ पर कार्ड है लाइट का। ये जो THIRD PARTY है इसको एनलाइटनमेंट हो रही है, इसे ये मैसेजेस यूनिवर्स की तरफ से आ रहे हैं कि इस THIRD PARTY को आपके PARTNER की ज़िंदगी से बाहर चले जाना चाहिए। ये THIRD PARTY एनलाइटनमेंट की एनर्जी में आ रही है, लेकिन उस एनर्जी को रिटालिएट कर रही है, उस एनर्जी को रिसीव करने के लिए ये THIRD PARTY बिल्कुल भी तैयार नहीं है। ये THIRD PARTY आपके PARTNER को किसी भी हालात में छोड़ना नहीं चाहती है। The other card over here is universe का कार्ड है। इस THIRD PARTY को ऐसा लगता है कि ये जो आपके PARTNER और उस THIRD PARTY के बीच का रिश्ता है ये कायनात ने बनाया है और ये रिश्ता कभी भी टूट नहीं सकता है, तो उसे बचाने के संभव प्रयास ये THIRD PARTY करने वाली है और करती जाएगी, बिकॉज अभी तक इस THIRD PARTY की एनर्जी में ये चीज़ बिल्कुल नहीं है कि सेल्फ रियलाइजेशन कुछ होना या ये समझना कि ये THIRD PARTY खुद में कुछ गलत कर रही है आपके PARTNER के साथ, ऐसा नहीं है।
ये जो THIRD PARTY की एनर्जीज हैं, ये उनकी फीलिंग है इस रिश्ते के प्रति, ठीक है। वो कोई एक्शन ले रहे हैं ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, वो, वो क्या फील कर रहे हैं इस रिलेशनशिप के पीछे, इस रिलेशनशिप के बारे में मैं उस चीज़ को डिस्कस यहाँ पर कर रही हूँ। The card over here is air guardian का कार्ड है। इस THIRD PARTY को इस बात का एहसास हो गया है कि आपके PARTNER ने कहीं ना कहीं इस रिश्ते के प्रति अपनी जो परसेप्शन है वो बदल ली है। ये THIRD PARTY आपके PARTNER को बदलना नहीं चाहती है, मतलब उस चेंज की एनर्जी में बिल्कुल भी आपके PARTNER को रहने नहीं देना चाहती है। इस THIRD PARTY की जो थिंकिंग है वो ये है कि आपके PARTNER हवा के रुख की तरह कहीं ना कहीं बदल रहे हैं, वो अपनी परसेप्शन को चेंज कर रहे हैं और वो इस रिश्ते का रुख नहीं बदलने देगी। ये THIRD PARTY की सिचुएशन है, ये फीलिंग है। शोलिम मास्टर का कार्ड है। लेकिन ये THIRD PARTY आपके PARTNER के सामने एक दिखावा करने वाली है। क्या दिखावा होगा कि ये THIRD PARTY कुछ नहीं कर रही है, बहुत बेसहारा है, बहुत लाचार है, इस तरह की फीलिंग्स को ये THIRD PARTY आपके PARTNER के सामने रखेगी। इमोशनल ब्लैकमेल करना, ऐसी चीज़ें होने वाली हैं, लेकिन अंदर से ये THIRD PARTY सब कुछ जानती है। तो डबल फेसेड गेम अभी आपके PARTNER के साथ चलने वाली है। इस रीडिंग को आपको अपने PARTNER के फुल नेम के फर्स्ट अल्फ़ाबेट के साथ देखना था, तो उसी तरह से इस रीडिंग को देखिएगा। और ये THIRD PARTY की फीलिंग है आपके PARTNER के प्रति, तो ये फीलिंग्स जो होती हैं ये वक्त से वक्त चेंज होती हैं, लेकिन एनर्जी शिफ्ट है। पहले इस THIRD PARTY को कहीं ना कहीं ये चीज़ नहीं समझ आ रही थी कि आपके PARTNER क्या करना चाहते हैं। आज के टाइम पर इस THIRD PARTY को बिल्कुल समझ है कि आपके PARTNER क्या करने वाले हैं। सो, ये THIRD PARTY आपके PARTNER को पीछे की तरफ ड्रैग करने की पूरी कोशिश करेगी। ओके, सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर 2 चूज़ किया उन्हें मेरी रीडिंग पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको रीडिंग कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा। अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है कि किसी को अपने रिलेशनशिप को लेकर क्लैरिटी हो सके, so do share my video also. So अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और आप अपनी किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सोल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। So thanks for watching, see you soon.